आज हम लोग इस वीडियो में देखेंगे हमारा इतिहास और नागरिक जीवन, ये कक्षा आठ की पुस्तक है। तो इसमें अभी तक हम लोगों ने पाठ नौ तक के अभ्यास प्रश्न और इसके मतलब अभ्यास प्रश्न के वीडियो देख चुके हैं। आज हम लोग इस वीडियो में पाठ दस, अंग्रेज भारत छोड़ने पर विवश, ये पाठ देखेंगे इस वीडियो में। इसमें देखेंगे पाठ दस अंग्रेज भारत छोड़ने को विवश। तो इसमें हम लोग ये पाठ भी प्रतियोगी परीक्षाओं की दृष्टि बहुत इंपॉर्टेंट है तो इसको हम बहुत वीडियो को इसको ध्यान से इस पाठ को सुनेंगे कई बार जिससे कि कहानी हमारे दिमाग में फीड हो जाए। और इसके बाद हम इसमें इसके जो है अभ्यास प्रश्न इसी वीडियो में देखेंगे। तो आइए इस पाठ को देखते हैं। अंग्रेज सरकार ने राष्ट्रीय आंदोलन को तो विफल कर दिया था, लेकिन उसे आभास हो गया था कि भविष्य में आंदोलन पुनः छिड़ सकता है। अतः अंग्रेजों ने भारतीयों को प्रसन्न करने के लिए सन 1935 ईस्वी का अधिनियम पारित किया। इस अधिनियम के अंतर्गत नंबर एक है कि पहला बिंदु दिया गया है कि केंद्र में अखिल भारतीय संघ की तथा प्रांतों में प्रांतीय स्वायत्तता की स्थापना की व्यवस्था की गई। और फिर अगला बिंदु दिया गया है कि इस संघ में भारत के प्रांतों तथा देसी रियासतों यानी रजवाड़ों को शामिल किया गया। अगला बिंदु दिया गया कि यह भी व्यवस्था की गई कि केंद्र की विधायिका में देसी राजाओं द्वारा मनोनीत प्रतिनिधि भी रहेंगे। और फिर अंतिम बिंदु दिया है कि केंद्रीय विधायिका के अधिकार क्षेत्र से विदेश तथा रक्षा विभाग बाहर रखे गए। फिर है शेष सभी विषयों पर गवर्नर जनरल का विशेष नियंत्रण था, क्योंकि गवर्नर तथा जनरल की नियुक्ति ब्रिटिश सरकार करती थी, अतः वे उसी के प्रति उत्तरदायी थे। इस अधिनियम की भारतीयों द्वारा कटु आलोचना हुई। फिर सितंबर उन्नीस सौ उनतालीस ईस्वी में जब द्वितीय विश्व युद्ध प्रारंभ हो गया तो ब्रिटिश सरकार ने भारत को भी इस युद्ध में झोंक दिया। कांग्रेस इस विश्व युद्ध में अंग्रेजों की सहायता नहीं देना चाहती थी। कहने का मतलब कि कांग्रेस जो है इस विश्व युद्ध में, इस विश्व युद्ध में वह अंग्रेजों को सहायता नहीं देना चाहती थी। उसने हाँ, उससे बिना विचार विमर्श किए भारत को युद्ध में शामिल किए जाने के विरोध में अक्टूबर उन्नीस सौ उनतालीस ईस्वी में सभी कांग्रेस मंत्रिमंडलों ने त्यागपत्र दे दिया। अब इसके बाद जो है व्यक्तिगत सत्याग्रह आंदोलन जो है चला था 1940 ईस्वी में। कांग्रेस मंत्रिमंडल के त्यागपत्र देने के पश्चात गांधी जी ने पुनः आंदोलन प्रारंभ कर दिया। यानी कांग्रेस मंत्रिमंडल से त्यागपत्र देने के बाद गांधी जी ने ये कौन सा आंदोलन शुरू कर दिया? व्यक्तिगत सत्याग्रह आंदोलन। उन्होंने युद्ध के विरोध में सीमित पैमाने पर सत्याग्रह करने की योजना बनाई। सत्याग्रह करने वाले पहले व्यक्ति कौन थे? विनोबा भावे थे। विनोबा भावे का ये चित्र दिया गया है।
अन्य सत्याग्रहियों में चक्रवर्ती राजगोपालाचारी, ये राजगोपालाचारी का चित्र दिया गया है। और इसके बाद आते हैं पंडित जवाहरलाल नेहरू सरदार वल्लभ भाई पटेल, ये सरदार वल्लभ भाई पटेल का चित्र दिया गया है। मौलाना अबुल कलाम आज़ाद प्रमुख थे। इन सत्याग्रहियों में जनता ने यह संदेश पहुँचाया कि अंग्रेज़ों को युद्ध में मदद ना की जाए, न दी जाए। व्यक्तिगत सत्याग्रहियों का नारा था, युद्ध में सहायता न करना। ब्रिटिश सरकार ने कांग्रेस नेताओं से समझौता वार्ता की वार्ता की, किंतु कांग्रेस के नेताओं ने अंग्रेज़ों से स्पष्ट कह दिया कि इनका लक्ष्य पूर्ण स्वराज है और इस दिशा में अब अधिक विलंब सहन नहीं होगा। अब इसके बाद दूसरा आंदोलन चला था भारत छोड़ो आंदोलन 1942 ईस्वी। बम्बई, मुंबई में 8 अगस्त 1942 ईस्वी को कांग्रेस का एक विशेष अधिवेशन बुलाया गया। उस अधिवेशन में कांग्रेस ने एक प्रस्ताव द्वारा अंग्रेज़ों से भारत छोड़ने के लिए कहा। यदि अंग्रेज़ इस पर सहमत नहीं होते हैं तो विवश होकर भारतीयों को करो या मरो की भावना से आंदोलन करना पड़ेगा। ब्रिटिश सरकार ने उसी रात्रि को गांधी जी एवं कांग्रेस के अन्य बड़े बड़े नेताओं को गिरफ़्तार कर लिया। 9 अगस्त की प्रातः से ही पूरे देश में आंदोलन शुरू हो गया। बड़े बड़े शहरों में जुलूस निकाले गए और हड़तालें हुई। सरकार ने प्रेस पर नियंत्रण कर लिया और बहुत से अखबारों को जब्त कर लिया। सरकार की इस गिरफ्तारी में कुछ स्थानीय स्तर के नेता बच गए। ये नेता अपने अपने क्षेत्रों में सरकार विरोधी गतिविधियों में जुट गए। ग्रामीण क्षेत्रों में जैसे जैसे समाचार लोगों को प्राप्त हुआ, भारत छोड़ो आंदोलन से जुड़ते गए। महिलाओं ने भी इस आंदोलन में पुरुषों के साथ कंधे से कंधा मिलाकर भाग लिया। कुछ स्थानों पर लोगों की भीड़ ने पुलिसों, पुलिस थानों, डाकघरों, कचहरियों, रेलवे स्टेशनों तथा अन्य सरकारी संस्थानों पर हमला बोल दिया। सार्वजनिक भवनों पर तिरंगा झंडा फहराया गया। हज़ारों सत्याग्रहियों ने गिरफ्तारियाँ दी। छात्र विद्यालय छोड़कर आंदोलन में कूद पड़े। जगह जगह विद्यार्थियों ने जुलूस निकाले तथा देश प्रेम से संबंधित पर्चे लिखने और बांटने में लग गए। पूर्वी उत्तर प्रदेश और बिहार में आंदोलन अत्यधिक उग्र था। बिहार के गवर्नर को भागकर वाराणसी में शरण लेनी पड़ी। बलिया में अल्पावधि के लिए मतलब थोड़ी समय के लिए अंग्रेज़ी शासन समाप्त हो गया। चित्तू पांडे के नेतृत्व में आंदोलनकारियों ने असाधारण देशभक्ति का परिचय दिया। इस प्रकार भारत के लगभग सभी भागों में इन विद्रोह तथा यानी सभी भागों में जन विद्रोह, सॉरी जब सभी भागों में जन विद्रोह तथा क्रांति फैल गई।
फिर इसी के आगे है कि सरकार ने अपनी सारी शक्ति आंदोलन का दमन करने में लगा दी। हज़ारों देशभक्त शहीद हुए तथा बंदी बनाए गए। सरकार को इस दमन के विरोध में गांधी जी ने जेल में 21 दिनों तक उपवास किया, यानी 21 दिनों का गांधी जी ने इसमें उपवास किया। जेल में ही गांधी जी की पत्नी कस्तूरबा की मृत्यु हो गई। गांधी जी के गिरते अवस्था को देखकर सरकार ने उन्हें जेल से मुक्त कर दिया। क्रांतिकारी गतिविधियाँ, ये अरुणा आसफ अली का चित्र दिया गया है। ब्रिटिश साम्राज्य को ध्वस्त करने के लिए जहाँ एक ओर श्री जयप्रकाश नारायण, अच्युत पटवर्धन और श्रीमती अरुणा आसफ अली आदि बड़े बड़े नेता भूमिगत होकर अपने ढंग से कार, गुप्त कार्य कर रहे थे, वहीं दूसरी ओर सैकड़ों जोशीले क्रांतिकारी साहित्य वितरण करने में जुट गए। उन्होंने निर्भय होकर देश की आज़ादी के लिए अपने को बलिदान कर दिया। इन युवकों की बलिदान गाथाएँ स्वतंत्रता संग्राम के इतिहास में अमर रहेंगी। ऐसे नवयुवकों में हेमू कल्याणी भी एक हैं। हेमू ने 23 अक्टूबर उन्नीस सौ उन्नीस सौ बयालीस ईस्वी की रात्रि को रेलगाड़ी में ले जाए जा रहे ब्रिटिश फौज और शास्त्रों को नष्ट करने का प्रयास किया। यह फौज तथा स्वतंत्रता सेनानियों के विरुद्ध प्रयोग करने के लिए थे। गश्त लगाती हुई पुलिस ने उसे पकड़ लिया। 21 जनवरी 1943 ईस्वी को हेमू कल्याणी को फांसी दे दी गई। उस समय उनकी आयु मात्र 19 वर्ष की थी। अब आगे भूमिगत गतिविधियाँ। इस बीच देश में विद्रोहियों का एक भूमिगत ढांचा भी तैयार हो गया। इस आंदोलन की बागडोर अरुणा आसफ अली, राम मनोहर लोहिया, सुचेता कृपलानी, बीजू पटनायक तथा आरपी गोयनका आदि ने संभाली। भूमिगत कार्यवाहियों में लगे हुए लोगों की संख्या सीमित अवश्य थी, परंतु उनको जनता से व्यापक सहयोग प्राप्त हुआ। भूमिगत आंदोलन की मुख्य गतियों गतिविधि पुलों को उड़ाना, टेलीफोन के तार काटना और रेल की पटरियों को उखाड़कर संचार माध्यम को नष्ट करना था। आजाद हिंद फौज का संघर्ष। आजाद हिंद फौज का नाम आते ही सुभाष चंद्र बोस का नाम सहज ही स्मरण हो जाता है। उनका यह विश्वास था कि बिना सशस्त्र युद्ध किए भारत अंग्रेजों के शासन से मुक्ति नहीं पा सकता है। अतः सुभाष चंद्र बोस ने फॉरवर्ड ब्लॉक नाम से युवकों का एक संगठन प्रारंभ किया। परिणाम स्वरूप सरकार ने उन्हें बंदी बना लिया। कुछ दिनों बाद उन्हें जेल से जेल से छोड़ तो दिया गया, लेकिन उनके मकान में ही उन्हें नजरबंद कर दिया गया। जनवरी 1943 ईस्वी को वह चुपचाप घर से निकलकर काबुल होते हुए जर्मनी से जापान जा पहुँचे। जर्मनी और जापान की सहायता से उन्होंने आज़ाद हिंद फौज का गठन 21 अक्टूबर 1943 ईस्वी में किया। द्वितीय विश्व युद्ध में जर्मनी द्वारा बंदी बनाए हुए पचास हजार सैनिकों सैनिक स्वेच्छा से आज़ाद हिंद फौज में भर्ती हो गए। उन्होंने आम नागरिकों को भी इस फौज में भर्ती किया। इस फौज में स्त्री सैनिकों का भी एक दल रानी झांसी रेजिमेंट के नाम से बनाया गया। किस रेजिमेंट के नाम से? रानी झांसी रेजिमेंट के नाम से बनाया गया। आज़ाद हिंद फौज के सिपाही सुभाष चंद्र बोस को नेताजी कहते थे। उन्होंने अपने अनुयायियों को अनुयायियों को जय हिंद और दिल्ली चलो के नारे दिए। चार जुलाई 1944 ईस्वी को आज़ाद हिंद रेडियो पर बोलते हुए उन्होंने गांधी जी को संबोधित करते हुए कहा, भारत की स्वाधीनता का आखिरी युद्ध शुरू हो चुका है। राष्ट्रपिता भारत की मुक्ति के इस पवित्र युद्ध में हम आपका आशीर्वाद और शुभकामनाएँ चाहते हैं। सुभाष चंद्र बोस ने भारतवासियों को संघर्ष में शामिल होने का आह्वान करते हुए कहा, तुम मुझे खून दो, मैं तुम्हें आज़ादी दूँगा। आज़ाद हिंद फौज में रंगून, यंगून से दिल्ली के लिए कूच किया। आज़ाद हिंद फौज बर्मा यानी म्यांमार तक अंग्रेज़ों की फौज से लड़ती चली आई। किंतु द्वितीय विश्व युद्ध 1944 ईस्वी में जापान की पराजय होने से युद्ध की स्थिति बदल गई। आज़ाद हिंद फौज का अभियान रुक गया और फौज को आत्मसमर्पण करने, करना पड़ा। इस बहादुर देशभक्त सैनिकों पर दिल्ली के लाल किले में मुकदमा चलाया गया। आगे आता है सैनिकों का विद्रोह। सन उन्नीस सौ छियालीस ईस्वी में अंग्रेज़ सरकार की सेना ने नौसेना ने भारतीय नौसैनिकों ने बगावत कर दी। कहने का मतलब है कि सन उन्नीस सौ छियालीस ईस्वी में अंग्रेज़ सरकार की नौसेना में भारतीय नौसैनिकों ने बगावत कर दी। जगह जगह हड़तालें हो रही थी। अपने राज्य के खिलाफ इतना ज़बरदस्त विद्रोह देखकर अंग्रेज़ शासक आखिर हार मानने लगी। वे दूसरे विश्व युद्ध के बाद अपने को कमज़ोर महसूस कर रहे थे। ऐसे में भारत की विद्रोही जनता पर काबू पाना उन्हें बेहद कठिन था। इंग्लैंड में जो मजदूर दल की सरकार थी, वह भारत को स्वतंत्र करने को राज़ी हो गई। आगे जब सन 1945 ईस्वी में विश्व युद्ध समाप्त हो गया तो युद्ध के दौरान बड़े बड़े देशों द्वारा दिए गए आश्वासनों की पूर्ति करने की मांग पर मांग ज़ोर पकड़ने लगी। अमेरिका और रूस अनेक बार यह संकल्प दोहराते रहे कि यह युद्ध स्वतंत्रता और लोकतंत्र की रक्षा के लिए लड़ा जा रहा है। अब वे नैतिक रूप से भारत की स्वतंत्रता का समर्थन करने को बाध्य थे। इसके बाद आता है कैबिनेट मिशन और अंतिम सरकार। जुलाई 1945 ईस्वी में ब्रिटेन में संसद के चुनाव में सरकार बदल गई। वहाँ मजदूर दल के नेता क्लीमेंट एटली ब्रिटेन के प्रधानमंत्री बने। मजदूर दल के नेता भारत की स्वतंत्रता के पक्षधर थे। इन परिस्थितियों में इंग्लैंड में प्रधानमंत्री क्लीमेंट एटली ने भारतीय नेताओं भारतीय नेताओं से विचार विमर्श करने के लिए अपने मंत्रिमंडल की ओर से कुछ सदस्यों की एक समिति उन्नीस सौ छियालीस ईस्वी में भारत भेजी। इस समिति को कैबिनेट मिशन कहते हैं।
भारतीय नेताओं से विचार विमर्श के बाद दो मुख्य निर्णय लिए गए। कौन कौन से निर्णय हैं? पहला निर्णय था कि भारत में एक अंतरिम सरकार गठित की जाए जिसे महत्वपूर्ण राजनीतिक दलों का समर्थन प्राप्त हो, और दूसरा था कि भारत का नया संविधान बनाने के लिए एक संविधान सभा गठित की जाए। इन प्रस्तावों के अनुसार जवाहरलाल नेहरू के नेतृत्व में एक अंतरिम सरकार बनाई गई और संविधान सभा गठित करने की तैयारियाँ शुरू कर दी गई। अब इसके बाद आता है भारतीय स्वाधीनता अधिनियम उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी। लॉर्ड माउंटबेटन को भारत का नया गवर्नर जनरल बनाकर भेजा गया। चूँकि मुस्लिम लीग पाकिस्तान की मांग पर अड़ी रही और भारत में बड़े पैमाने पर सांप्रदायिक दंगे होते रहे, अतः भारत को विभाजित करके भारत और पाकिस्तान को दो अलग अलग दो अलग राज्य बनाने का अंतिम रूप से निर्णय किया गया। इंग्लैंड की पार्लियामेंट ने एक कानून पारित किया जिसे उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी का भारतीय स्वाधीनता अधिनियम कहते हैं। इस अधिनियम के अनुसार पाकिस्तान और भारत दो स्वतंत्र राष्ट्र बना दिए गए। इस अधिनियम में यह घोषित किया गया कि भारतीय रियासतों पर से ब्रिटिश शासन की प्रभुसत्ता समाप्त हो जाएगी और ये रियासतें भारत या पाकिस्तान में शामिल होने के लिए स्वतंत्र होंगी। आगे है कि इस प्रकार भारत की स्वतंत्रता का मार्ग खुल गया। लॉर्ड माउंटबेटन को स्वतंत्र भारत का प्रथम गवर्नर जनरल तथा जवाहरलाल नेहरू को प्रधानमंत्री बनाया गया। यहीं से प्रतियोगी परीक्षाओं में प्रश्न पूछा जाता है कि भारत का स्वतंत्र गवर्नर जनरल कौन था, तो लॉर्ड माउंटबेटन था। और जवाहरलाल नेहरू कौन था, मैंने प्रथम प्रधानमंत्री उनको बनाया गया था। जब भी ये निर्णय लिया गया, यानी कि यह भी निर्णय लिया गया कि जब तक संविधान द्वारा भारत संविधान सभा द्वारा भारत का नया संविधान नहीं बन जाता तब तक 1935 ईस्वी का अधिनियम कुछ परिवर्तनों के साथ लागू रहेगा। आगे आता है भारत विभाजन। स्वतंत्रता का अवसर जैसे पास आया वैसे हिंदू और मुसलमान संप्रदायवादी लोग अपने अपने हितों के लिए बुरी तरह अड़ गए। इस हालात में 1940 ईस्वी में मोहम्मद अली जिन्ना के नेतृत्व में मुस्लिम लीग नामक संगठन ने मांग की कि मुसलमानों को अपना अलग राष्ट्र मिलना चाहिए, क्योंकि भारत में उन पर हिंदुओं का प्रभुत्व रहेगा और वे विकास नहीं कर पाएँगे। अलग राष्ट्र पाकिस्तान की मांग को लेकर मुस्लिम लीग ने लोगों के बीच आंदोलन छेड़ा। जगह जगह हिंदुओं और मुसलमानों के बीच भयंकर दंगे होने लगे। अंग्रेजों ने भारत का विभाजन करके पाकिस्तान नाम से अलग राष्ट्र बनाया। पाकिस्तान में रहने वाले कई हिंदू भारत आने लगे और भारत में रहने वाले हिंदू मुसलमान पाकिस्तान जाने लगे, पर अनेक हिंदू मुसलमान अपनी पुरानी जगहों पर ही रहे। उन दिनों हिंदू और मुसलमानों के बीच भीषण दंगे भड़क उठे व एक दूसरे के प्रति नफरत और घृणा की बातें फैलाई गईं। गांधी जी यह सब स्वीकार करने को तैयार नहीं थे। सतहत्तर वर्ष की उम्र में वे भयानक दंगों के बीच लोगों को समझाने बुझाने चल दिए। उन्होंने कहा कि मैं अपनी जान की बाजी लगा दूँगा, पर यह नहीं होने दूँगा कि भारत में मुसलमान लोग रेंग कर जिए, उन्हें आत्म सम्मान के साथ चलना है। वे इस सिद्धांत पर अडिग रहे कि भारत में हिंदू और मुसलमान के लिए बराबर जगह है। वह यह बात हिंदू संप्रदायवादी नहीं मानते थे, यानी कि हिंदू संप्रदायवादी ये बात को नहीं मानते थे। वे चाहते थे कि भारत में हिंदू लोगों का प्रमुख स्थान मिले। उनमें से एक नाथूराम गोडसे ने 30 जनवरी 1948 ईस्वी को गांधी जी को गोली मारकर हत्या कर दी। और ये दिखाया गया है कि 7 जून उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी में भारत पाक विभाजन स्वीकार किया गया। इसके बाद इसमें कुछ शब्दावलियाँ दी गई हैं, जैसे प्रभुसत्ता, पूर्ण अधिकार यानी पूर्ण सत्ता, और रियासत। रियासत का अर्थ होता है मिल्कियत यानी हुकूमत। अब इसके बाद हम आते हैं अभ्यास प्रश्न पर। तो इसमें बहुविकल्पीय प्रश्न दिया गया है। पहला प्रश्न है कि भारतीय स्वाधीनता अधिनियम कब पारित हुआ? तो 1945 ईस्वी में, उन्नीस सौ सैंतालीस में, उन्नीस सौ छियालीस ईस्वी में और 1942 ईस्वी में। तो भारतीय स्वाधीनता स्वाधीनता अधिनियम उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी में प्रारंभ हुआ। तो इसमें हम उन्नीस सौ सैंतालीस पे सही का निशान लगा देंगे। दूसरा प्रश्न दिया गया है कि फॉरवर्ड ब्लॉक का संबंध किससे है? तो फॉरवर्ड ब्लॉक का संबंध राम मनोहर लोहिया, जयप्रकाश नारायण, अरुणा आसफ अली और सुभाष चंद्र बोस। इसको तो अभी हमने पाठ में पढ़ा था कि फॉरवर्ड ब्लॉक का संबंध सुभाष चंद्र बोस से है। इसके बाद आते हैं अति लघुत्तरीय प्रश्न पर, और इन सभी प्रश्नों का उत्तर हमने कॉपी पर नोट कर रखा है। आइए देखते हैं। दूसरा प्रश्न देखते हैं, अति लघुत्तरीय प्रश्न। पहला प्रश्न दिया गया है कि सत्याग्रह करने वाले प्रथम व्यक्ति कौन थे? तो इसका उत्तर हो जाएगा कि सत्याग्रह करने वाले प्रथम व्यक्ति जो है विनोबा भावे थे। और दूसरा प्रश्न है कि तुम मुझे खून दो, मैं तुम्हें आज़ादी दूँगा, यह कथन किसका है? तो तुम मुझे खून दो, मैं तुम्हें आज़ादी दूँगा, यह कथन सुभाष चंद्र बोस का है। इसके बाद हम आते हैं अति लघुत्तरीय प्रश्न पर। तो अति लघुत्तरीय प्रश्न में पहला प्रश्न दिया गया है कि अंग्रेज भारत छोड़ने के लिए क्यों विवश हुए, किन्हीं तीन कारणों को लिखिए। इसके उत्तर में हम लिख सकते हैं कि ब्रिटिश सरकार से भारत को आज़ाद कराने के लिए 1942 ईस्वी में सबसे लंबी लड़ाई की शुरुआत की गई थी। 8 अगस्त 1942 ईस्वी को मुंबई में कांग्रेस की कार्य समिति की बैठक में अंग्रेजों भारत छोड़ो का प्रस्ताव पास किया गया। ये तो पहले प्रश्न का उत्तर हो गया कि अंग्रेज भारत छोड़ने के लिए क्यों विवश हुए। इसके बाद इसमें आगे पूछा गया कि किन्हीं तीन कारणों को लिखिए। तो इसमें तीन कारण दिए गए हैं। पहला कारण है अंग्रेजों के भारत छोड़ने के तीन मुख्य कारण कौन-कौन से हैं। पहला है कि अमेरिका और रूस ये दोहराते रहे कि द्वितीय विश्व युद्ध स्वतंत्रता और लोकतंत्र की रक्षा के लिए लड़ा जा रहा था। वे नैतिक रूप से भारत की स्वतंत्रता का समर्थन करने को बाध्य थे।
अब दूसरा बिंदु हम लिख सकते हैं, दूसरा कारण लिख सकते हैं कि जब इंग्लैंड में लेबर पार्टी सत्ता में आई उसने भारत और विश्व की परिस्थितियों को ध्यान में रखकर भारत को स्वतंत्र करने की घोषणा की। इसके बाद तीसरा दिया गया है कि तीसरा कारण दिया है कि द्वितीय विश्व युद्ध के बाद अंग्रेज़ों की सैन्य शक्ति घट गई थी। उनके उपनिवेशों में स्वतंत्रता की निरंतर मांग बढ़ रही थी। विश्व जनपद, वो विश्व जनमत भारत के साथ था। संयुक्त राष्ट्र संघ जिसके संस्थापकों में भारत भी था, यानी संयुक्त राष्ट्र संघ के संस्थापक में कौन था? भारत भी शामिल था। भारतीय स्वतंत्रता की उपेक्षा नहीं कर सकता था। अब इसके बाद आगे अगला प्रश्न, दूसरा प्रश्न दिया गया है कि कैबिनेट मिशन से आप क्या समझते हैं? तो इसको हम टेक्स्ट बुक में देख लेते हैं, पेज संख्या बयासी, एटी टू पर। तो इसका उत्तर हम लिख सकते हैं यहाँ पे लिखेंगे कि जुलाई 1945 ईस्वी में ब्रिटेन में संसद के चुनाव में सरकार बदल गई। यहाँ उत्तर डालेंगे, उत्तर यहीं से लिखना शुरू करेंगे कि जुलाई 1945 ईस्वी में ब्रिटेन में संसद के चुनाव में सरकार बदल गई। वहाँ मजदूर दल के नेता क्लीमेंट एटली ब्रिटेन के प्रधानमंत्री बने। मजदूर दल के नेता भारत की स्वतंत्रता के पक्षधर थे। इन परिस्थितियों में इंग्लैंड के प्रधानमंत्री क्लीमेंट एटली ने भारत, भारतीय नेताओं से विचार विमर्श करने के लिए अपने मंत्रिमंडल की ओर से कुछ सदस्यों की एक समिति 1946 ईस्वी में भारत भेजी। इस समिति को कैबिनेट मिशन कहते हैं। तो इसका उत्तर हम यहाँ से शुरू करेंगे और यहाँ तक इसका कॉपी में लिख देंगे। इसके बाद अगला प्रश्न, अगला प्रश्न हमारा दीर्घ उत्तरीय प्रश्न है। तो इसमें प्रश्न दिया गया है कि 1935 को अधिनियम के अंतर्गत प्रांतों की सरकार क्यों गठित की गई? तो इसका उत्तर हम देखेंगे। तो ये टेक्स्ट बुक में इसका उत्तर पेज संख्या 79 पे दिया गया है। यहीं पे हम उत्तर डालेंगे और लिखेंगे कि अंग्रेजों ने भारतीयों को प्रसन्न करने के लिए सन 1935 ईस्वी का अधिनियम पारित किया। इस अधिनियम के अंतर्गत नंबर एक लिखेंगे कि केंद्र में अखिल भारतीय संघ की तथा प्रांतों में प्रांतीय स्वायत्तता की स्थापना की व्यवस्था की गई। और दूसरा नंबर लिखेंगे कि इस संघ को भारत में प्रांतों तथा देशी रियासतों यानी रजवाड़ों को शामिल किया गया। और तीसरा लिख सकते हैं कि यह भी व्यवस्था की गई कि केंद्र की विधायिका में देशी राजाओं द्वारा मनोनीत प्रतिनिधि भी रहेंगे। इसके बाद हम लिख देंगे कि अतः यहीं पर यहीं तक लिखेंगे, यहाँ तक, यहाँ से उत्तर डालेंगे, यहाँ से, और उत्तर डालने के बाद ये पूरा लिख देंगे और नंबर एक, नंबर दो, नंबर तीन लिख देंगे। इसके बाद हम नीचे लिखेंगे कि अतः, एक लाइन, ये लाइन यहाँ पे पूरा हो जाएगा। यहीं से नीचे लिखेंगे कि अतः इस अधिनियम के अंतर्गत प्रांतों की सरकार गठित की गई। बस यहीं तक ये उत्तर है। तो ये पाठ हमारा यहीं पे समाप्त होता है। इस वीडियो में बस इतना ही। वीडियो देखने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद।